दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं David Dhawan के डायरेक्शन में बनी फिल्म Judwaa की, जो उन्नीस सौ सत्तानवे में रिलीज हुई, जिसमें Salman Khan ने Govinda को रिप्लेस किया और उसके बाद फिर Judwaa 2 आई जो कि 2017 में आई। उस फिल्म को भी लोगों ने प्यार दिया, लेकिन Judwaa जो पहली फिल्म थी लोगों को वो फिल्म बहुत ज़्यादा पसंद थी। ऐसे में आपको बता दें कि Judwaa 3 आने वाली है और Judwaa 3 को लेकर क्या बड़ी अपडेट है, आइए आपको बताते हैं।
के दशक में David Dhawan, Govinda और करिश्मा कपूर की तिगड़ी को किसी फिल्म के लिए सुपरहिट फॉर्मूला माना जाता था। उस दौर की लगभग सभी फिल्मों में David Dhawan अपने फेवरेट स्टार Govinda को लेते थे। फिल्म Judwaa में भी David Dhawan ने Govinda को ही साइन किया और फिल्म शुरू भी हुई। लेकिन ऐसा क्या हुआ कि उसमें Salman Khan ने लीड रोल प्ले किया, चलिए आपको बताते हैं। दरअसल 7 फरवरी उन्नीस सौ सत्तानवे को फिल्म Judwaa रिलीज हुई थी। फिल्म का बजट 7 करोड़ के आसपास था, जबकि बॉक्स ऑफिस पर फिल्म ने 25 करोड़ के आसपास की कमाई की। David Dhawan के निर्देशन में बनी इस फिल्म में Govinda को साइन किया गया था। बॉलीवुड रिपोर्ट्स के मुताबिक Govinda ने एक इंटरव्यू में इस बात का जिक्र भी किया था। Govinda ने बताया था कि फिल्म Judwaa के लिए David Dhawan ने उन्हें ही चुना था, लेकिन उस समय उनके पास कई फिल्में थीं और Judwaa की शूटिंग के साथ-साथ वो एक और फिल्म की शूटिंग कर रहे थे। Govinda ने कहा, मेरे पास उस समय बनारसी बाबू फिल्म थी जिसकी शूटिंग मैं Judwaa के साथ कर रहा था। कुछ सीन फिल्माए भी जा चुके थे, लेकिन एक रात सलमान भाई का मेरे पास फोन आया। उन्होंने मुझसे कहा कि उनके पास अभी खास काम नहीं है, तो क्या मैं एक फिल्म उन्हें दे सकता हूँ, क्योंकि उन्हें Judwaa की कहानी पसंद थी। Govinda ने आगे कहा, मैंने तुरंत भाई को हाँ बोलकर अगले दिन डेविड से मुलाकात की। सलमान भाई और मैं उनके पास गए और डेविड ने सलमान को साइन कर लिया। नब्बे के दौर में Salman Khan की कुछ हिट लेकिन कई फ्लॉप फिल्में थी, लेकिन Judwaa के बाद उन्हें कई फिल्मों के ऑफर मिले क्योंकि Judwaa सुपरहिट फिल्म रही। फिल्म Judwaa में Salman Khan का डबल रोल रहा। उनके अपोजिट करिश्मा कपूर और रंभा एक्ट्रेस थी। टू थाउजेंड्स के बाद Govinda की फिल्में भी फ्लॉप होने लगी, तब Salman Khan ने उन्हें फिल्म पार्टनर में लिया और वो फिल्म सुपरहिट रही। सलमान और Govinda अच्छे दोस्त हैं और जब भी उन्हें साथ में कहीं देखा जाता है तो बेस्ट पार्टनर नाम से पुकारा जाता है। Govinda ने David Dhawan के साथ Coolie number one, hero number one, Saajan Chale Sasural, Raja Babu, Haseena Maan Jayegi जैसी सुपरहिट फिल्में की हैं।
तो दोस्तों, Judwaa के बाद उन्नीस सौ सत्तानवे के बाद Judwaa 2 आई जो कि 2017 में आई और जिसमें सभी ने देखा Varun Dhawan नजर आए। Varun Dhawan, जैकलिन फर्नांडिस ने बेहतरीन काम किया था और अब फैसला लिया जा रहा है कि Judwaa 3 लेकर आए, जो कि 2-3 सालों में लेकर आने की बातें हो रही है। वेल, दोस्तों, इस बार ये भी सुनने में आ रहा है इस बार Salman Khan भी नजर आएंगे, साथ ही Govinda भी नजर आएंगे और नजर आएंगे David Dhawan के बेटे Varun Dhawan. तो दोस्तों, आप कितने एक्साइटेड हैं इस फिल्म को लेकर, अपनी राय कमेंट सेक्शन पर जरूर बताइएगा।